मास्को से 22 घंटे का सफ़र तय करके अब हम क्रीमिया में प्रवेश कर रहे हैं और इस वक्त हमारी ट्रेन विश्व प्रसिद्ध Crimea Bridge को गुजर रही है। हमारे कैमरा सहयोगी संजीत आपको कैमरे से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए सामने जो आप समंदर देख रहे हैं यही Black Sea है और इसी Black Sea के ऊपर पर बनाया गया है यह Crimea Bridge. और इस Crimea Bridge जिसकी लंबाई 19 किलोमीटर है और जब हमारी ट्रेन यहाँ से गुजर रही है तो अभी-अभी हमने रूस का जो मेनलैंड है तमन, उस स्टेशन को क्रॉस किया है और उसके बाद से हमारी ट्रेन अब पुल पर जा रही है। यह पुल 19 किलोमीटर लंबा है और इसकी शुरुआत से हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। मेरे सामने सीधे वहाँ दर्जनों की संख्या में बहुत से शिप दिखाई दे रहे हैं। उसके अलावा अगर आप देखें तो अब जबकि हम ठीक है पुल के एक हिस्से में हैं और पुल क्रॉस हो रहा है और साथ ही में आप देखें तो पैरेलल में ये जो Black Sea है ये आपको दिखाई दे रहा है। एक अहम बात जो मैंने नोटिस की है कि पुल शुरू होने से करीब 2-3 किलोमीटर पहले से ही सैकड़ों नहीं बल्कि हजारों की संख्या में सीसीटीवी लगे हुए हैं, जबकि ये सारे सीसीटीवी पहले से भी लगे हुए थे, लेकिन इसके बावजूद इस तरह की घटना घट जाना ये बहुत आश्चर्यजनक बात है। और हम एक एक डिटेल आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए ये जो ब्रिज है ये रेलवे ब्रिज इस तरफ है, वहीं दूसरी तरफ अगर मैं आपको दिखाऊं तो दूसरी तरफ का जो हिस्सा है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा और उसमें जो सड़क मार्ग है उसका ब्रिज है। देखिए Black Sea पर अभी इस वक्त जो पक्षियों का झुंड है वो उड़ रहा है, तो एक तरफ ट्रेन गुजर रही है, नीचे Black Sea है और पक्षियों के झुंड को आप देख रहे हैं। देखिए आपको बहुत सारी जो जहाज़ें शिप है, अलग-अलग मालवाहक शिप, वो सब आपको दिखाई देगा। और इस तरह के मनोरम दृश्यों के बीच में मैं अपने जो को पैसेंजर है व्लादिमीर, उनसे भी एक बार बात करूंगा और वो खुद आपको बताएंगे कि उनका अनुभव कैसा है। So Vladimir, good morning.
Good morning.
Where are we?
We are crossing through um, Krymsky Most, uh, Krymsky Bridge,
Okay,
uh, and going to Crimea.
going to Crimea. So, uh, since you are also living in Moscow, and when you got information that uh, the Krymsky Bridge is, bridge is attacked, so what was your first reaction?
Uh, I was shocked. I was shocked, and I was uh, cancelled my plans to visit Crimea. But uh, after that, I knew that uh, the damages wasn't so critical, so I go in there.
Now you want to see that what is the real position.
Yes, of course, of course.
So let's see together. तो एक बार फिर हमारे कैमरा सहयोगी आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए इस वक्त हम ठीक उस पुल को क्रॉस कर रहे हैं और पुल के एक तरफ है जहां आपको बहुत सारे मालवाहक जहाज़ दिखाई देंगे, वहीं पुल के नीचे Black Sea आपको यहाँ दिख रहा है। वो Black Sea जिसे लेकर लगातार रूस यूक्रेन जंग के बीच में जियोपॉलिटिकल दृष्टिकोण से काफ़ी चर्चा होती रही है। और इसके अलावा अगर आप देखें तो स्ट्रेटेजिक तौर पर तो ये महत्वपूर्ण है ही, लेकिन अब दिखाई दे रहा है कि बहुत हद तक जो रिपेयरिंग का काम है ये पूरा हो चुका है, क्योंकि जो अब हमारी ट्रेन यहाँ से गुजर रही है तो ट्रेन की स्पीड भी काफ़ी तेज़ है। तो इसका मतलब ये है कि बारी बारी से ही सही, लेकिन ट्रेन जिस रफ्तार से गुजर रही है तो लग रहा है कि पुल का जो रिपेयरिंग का काम है वो पूरी तरह से संपन्न हो चुका है। और लेकिन आप देखिए कि जैसे ये एक कोस्ट गार्ड की बोट आपको दिखाई दे रही है, तो लगातार जो मॉनिटरिंग है वो चल रहा है। तो इस तरह के दृश्यों के साथ हम आपको उस ब्रिज के बारे को दिखा रहे हैं जिसके बारे में इतनी चर्चा है। और निश्चित तौर पर जिस तरीके से रूस ने उसके बाद यूक्रेन पर हमला किया, वही अपने आप में एक संदेश है कि यह ब्रिज कितना महत्वपूर्ण है रूस के लिए और प्रेसिडेंट पुतिन के लिए। कैमरामैन संजीत कुमार के साथ मनीष झा, TV9 Bharatvarsh, Crimea Bridge, रूस।